चले बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से निमस जिले में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है इसके साथ ही मोत का आकड़ा भी बढ़ रहा है चुकरवार को जहां पांच लोगों की कोरोना प्रोटोकाल के अनुसार अंतिम संस्कार किया गया वही शुकरवार को भी चार लोगों का कोरोना प्रोटोकाल के अनुसार शंचान में अंतिम संस्कार किया गया अब तक कर एक 42 लोगों की कोरोना से मोत हो चुकी है यह आकड़ी स्वास्ति भाग के है कोरोना से मोत के आकड़े रोजाना बढ़ते जा रहे हैं जहां शुक्रवार को नीमश मुक्ति धाम पर पांच लोगों का अंतिम संस्कार हुआ वहीं शनिवार को भी बस इस्टेंड इस्तीच शमशान घाट में दो पर दो बज़े तक चार लोगों का अंतिम संस्कार किया गया एक के बाद एक चाओ का कौरोना प्रोटोकाल के अनुसार अंतिम संस्कार किया गया शांन्यवार को राजुु प्रकाष उम्र 77 वर्ष निवासी विकासनघर सुरेश राम लखन उम्र 47 साल निवासी TIT कोलोनी शिववन्या बाई पती रामेशवर उम्र 48 वर्ष बगाना और 14 देवी पती देविलाल उम्र पीचोत्तर वर्ष निवासी चीता खेडा की कोरोना से मोत होने के बाद कोरोना प्रोटोकॉल के मुताबिक अंतिम संसकार किया गया कोरोना की दूसरी लहर में निमत जीले में मोत का आकड़ा बहुत तेजी से बढ़ रहा है रोज 4-5 लोगों की कोविट से मोत हो रही है लेकिन स्वास्त विभाग का आकड़ा जोकातियों है स्वास्त विभाग के मुताबिक अब तक 42 लोगों की कोविट से मोत हुई है CMHO डोक्टर महिश मालवी कहते है कि कुछ मोते ऐसी होती है जिनकी RT-PCR रिपोर्ट आना शेश रहती है जिसका अंतिम संसकार कोरोना प्रोटोकाल से किया जाता है इसलिए जब तक रिपोर्ट आगे से हासिल नहीं होती तब तक उनकी मृत्यू कोविट में नहीं मानी जाती है डोक्टर मालवी ने कहा कि अभी कोरोना से रीकवरी डेट कम है और यहाँ कोरोना की दूसरी लहर घातक है जिसका संक्रमन बच्चों में भी पाया जा रहा है इससे बचने के लिए मास्क लगाए सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करे और बेवज़ बाजार में ना गुमे अगड़े बराबर हम बताते हैं हमारे जो अगड़े निकलता उसके अंदर हम दर्शाते हैं सर अभी विगत दिनों में दो या तीन दिनों में क्या अगड़े मृतिव दर के रहे होंगे देखिए अभी तो एक्जेक्ट्ली चालिस से उपर होगी यह मृतिव और अभी जैसे मेरे पास आते हैं जानकरी जैसी आती हो आप लोग पता कि सब कुछते हैं तो मैं बराबर उनको बताता हूं सब्सक्राइब करने के लिए उसी के अनुसार किया जा रहा है और वकाइदा उसका हम प्रोटोकल का पालब कर रहे हैं स्थर्वाने को रोना की स्थी हमारे अभी अगर पिछ्टे आठ दिन का देखें तो कम पर साड़े से सोच है कैसे समारे नए पासिपी बिले हैं और हम लोग उनको यदा उचित जोवी इस स्टेज का होता है अगर एस सिंटमेंटिक होता है कर रहे हैं दुसरे वह माइल को माड़े मोड़ा है तो उसको हम लोग आपने उसको दवाय वगरानी करें कि इसरा यह है कि अगर वो अपने अस्पतालों में फुर्टी कर रहे हैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि हमने कई निजीच्पसालायों को हमने पहनु को बोटी कोरोना का मरी ठाके जिसे हमारी बेट अवेबिलिटी हमारी ज्यादा सज्यादा हो सके और कोई भी मरीज हमारा इदर उदर ना बटके बेट के अबाओं में तोड़ी सी कम है ताइम लग रहा है क्योंकि यह स्टेन दूसरा वाला स्टेन है और यह बहुत ही मतलब तेजी से फेलने वाला है मैं तो कहता हूं कि हम सब को बड़े सावधारी लेकर चलना है और हमारे को कॉरोन से लगने के लिए हमको जो हिदायती दी हमारा प्रोटोकाल है कि हम बगर मास् हम बार-बार अपने हाथ का सेनिटाइज करते रहे हैं और डिस्टेंस जो है देह दूरी बना के रखें यह सबसे बड़ा प्रोटोकाल है और एक चीज़ और है अनावशक रूप से यह जो लोग इदर उदर घूंते हैं चाई की दुकान पर बेट जाते हैं और वहां पील करता हूं सभी से कि रपया आप अपने गर्मों पर ही रहें अत्यानता अशक होने पर आप बाहर ने जाते हैं